हेलो गाइज वेलकर बेक टू मैं न्यू वीडियो तो आज मैं सिकाने वाला हूँ 10 रुपे में मात्र 10 रुपे में आपने सही सुना 10 रुपे में एक LED बल्व बनाना सिकाने वाला हूँ तो चलो मैं सामा लेके आता हूँ तो गाइज यह हमारा सामान और कोई भी सामान बेकार नहीं होता तो यह हमारे पास कुछ पुरानी लाइट हैं और इनसे ही आज हम LED सही करने वाले हैं तो मात्र 10 रुपे में LED सही करेंगे तो गाइज हमें इन मैंसे वा LED लेनी है झैसे कि यह बाली LED हमारी काम करेंगी हमें ना इसकी मसीन की जरूत है ना ही किसी और इसकी बल्व की जरूत है तो इनहें कर देते हैं साइड में तो गाइस हमें ये दो पार्ट की जरुवत है इस ना तो देखो इसके अंदर मसीन है और ना ही इसके अंदर LED लगी हुई है तो अब हम इसे जो ये तार अगर देख रहे हो आपको तो इसमें तो तार लगे हुए है इसे हम निकालेंगे पहले तो गाइसे मार्केट से में ले डारेक्ट लगाने वाला हूँ जो कि अब मार्केट से आप ये लाते हो तो इसमें ये मसीन पहले से ही लगी हुई है अब जैसे कि आप देख सकते हो मार्केट में ये वाली थोड़ी लोकल है जो की 10 रुपे की है और ये वाली थोड़ी ओरिजिनल है जो की 18 रुपे की है इसमें ज़्दा लगी हुई है LED और इसमें कम लगी हुई है ज़्दर लोग ज्यादा लाइट समझ के इसे ले लेते हैं वैसे मैं आपको दॉनों को चला कर देखां। तो पहले मैं आपको इसमें light चेक करा देता हूँ direct AC supply से तो गाई ये देखिए मैं आपको direct supply देकर दिखा चेक कराता हूँ ये देखो ये ओने आपके सामने है live और ये 10 रुपे वाली जो है ये 10 रुपे वाली है तो light लगवग इनकी बराबर ही है LED कम और ज्यादा होने से कोई difference नहीं आया है light में तो अब हम इसे इसमें लगाने वाले हैं तो पहले हम इसे बाइर लगाएंगे तो हम इसे बाइर लगा के इसमें direct लगा देंगे जैसा कि देख सकते हो आप ये खाली है और ज्यादा भी खाली है तो हम इस सक्षावे बाइर बाइर तो आप इसे लगाने वाले हम तो वाईज हमने इन दोनों में तार जोड़ लिए और ये खाली हैं और इन में हम इने लगाने वाले हैं तो इस वाले को हम इसमें लगाने वाले हैं अब इसमें हम उपर से सॉल्डिंग कर देंगे तो वाईज अब हमने कर लिए इन पर सॉल्डिंग जो कि आप देख सकते हो दोनों वही हैं इनके अंदर मसीन भी नहीं है जैसा कि आपको दिख रहा होगा तो अब मैं इने चेक करके दिखाने वाला हूँ आपको ये मैंने लगा दिया है प्लग और ये देखिए इसकी काफी अच्छी ब्राइटनेस है और ये दूसरे वाली की भी दिखा देता हूँ मैं आपको ये देखिए इसकी भी काफी अच्छी ब्राइटनेस है तो अब हम इने अंधेरे में चेक करने वाले हैं तो हम इने कैप लगा लेते हैं इनके अब भी इनमें मसीन नहीं है आपके सामने लाइव है तो इसका कैप लगा लिया दूसरे के कैप लगा लेते हैं इसके अंदर भी मसीन नहीं है तो अब हमारे बल्फ दौड़ने के लिए तयार है तो है लो गाइज अब हम इसको चलाने वारे हैं यह लाइट आफ और यह देखिए इसकी जो काफी अच्छी वाइटनस है और मैं तो बुलकुल गज़े भी लग रहा हूं और आप दूसरे बलब को चेक करने वाले हैं तो यह देखिए इसकी इतनी अच्छी रोस्नी है काफी अच्छी है दौनों की दौनों मैंने आपको लाइब दिखाए है तो गाइस कैसा लगा आज का हमारे प्रोजेक्ट तो अगर आपको वीडियो और हमारी मेहत पसंद आई हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करने चैन से बले मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए जय हिन जय भारत